हेलो दोस्तों, तो एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने ही यूट्यूब चैनल Anitayan classes में। तो आज क्या सब्जेक्ट रहेगा अपना, मैं आपको बता दूं कि आज हम लोग एग्रीकल्चर Entrance exam के बारे में पढ़ने वाले हैं। ऐसे महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन दिए गए हैं, ऑप्शन वाले क्वेश्चन, लगभग आपके सामने 50 से 80 क्वेश्चन रखे जाएंगे, 80 तो मान के चलिए। तो फिर उसमें से क्या है कि इतना मैं श्योरली के साथ कह सकता हूँ, इतना मैं खुद कन्फर्म हूँ कि उसमें से आपके 15 से 16 क्वेश्चन आने ही आने हैं, क्योंकि यार मैंने उस सारे क्वेश्चन को यहाँ पे कवर कर दिया है जो पिछले 5 से 6 साल में पूछे गए हैं। और यदि उसके पहले का मुझे कुछ क्वेश्चन पेपर मिलता है तो मैं उसके लिए भी आपके सामने वो क्वेश्चन दे दूंगा, ठीक है। तो अभी स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से कि वपनियन क्या है, कैनिंग क्या है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, देखिए बंद डिब्बों में फल संरक्षण का तरीका, फलों की एक बीमारी, वातानुकूलित कमरों में फल, कोई नहीं। तो बताइए कि वपनियन क्या है, तो आपका बंद डिब्बों में फल संरक्षण का तरीका, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं कि कौन परिसंरक्षण के काम नहीं आता है। एसिटिक अम्ल, सोडियम बेंजोएट, पोटेशियम मेटाबाइसल्फेट, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। बताइए कि कौन परिसंचरण के काम नहीं आता है। तो भैया आपका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है वो परिसंरक्षण के काम नहीं आता है। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब तुरंत कर दीजिए। आगे देखिए कि पाता गोभी अर्थात पत्ता गोभी का कौन सा भाग खाया जाता है, कैबेज पार्ट कौन सा है, पुष्पक्रम या वानस्पतिक कालिका, पत्तियां, फूल। तो आपका राइट आंसर क्या है, वानस्पतिक कालिका। ये आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। आगे देखिए कि भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई। तो ऑप्शन आपके हैं कि 1960 टू 61, 1964 टू 65, 1967 टू 68 या 1968 टू 69। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाता है कि भारत में हरित क्रांति की शुरुआत 1967 अर्थात 1967 से 1968 में शुरुआत हुई। आगे देखिए कि क्षारीय मृदाओं में सुधार लाने के लिए उपयुक्त रसायन कौन सा है, जिप्सम, गंधक, पायराइट्स, चूना पत्थर। बताइए। तो आपका जिप्सम एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा कि क्षारीय मृदाओं में सुधार लाने के लिए उपयुक्त रसायन कौन सा है, तो जिप्सम। याद रखिए ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए इसे। आगे देखिए कि कौन मृदा सुधारक होता है, soil correction, ammonium sulphate, rock phosphate, gypsum या डीएपी। तो जिप्सम, इसके पहले वाले क्वेश्चन भी सेम ऐसे ही था, बस उसमें क्षारी करके दिया गया था। और यार क्वेश्चन अगर आपको लग रहे हैं बहुत अच्छे अच्छे तो फिर आप इस टाइम तुरंत लाइक कर दो, तुरंत। हम्म, आगे देखिए कि सेंट्रल टोबैको research सेंटर जो सेंट्रल टोबैको research centre है वो कहाँ स्थित है? कोयम्बटूर में या राजमुंदरी में या शिमला में या कटक में? बताइए। देखिए जो सेंट्रल टोबैको research सेंटर है वो आपका स्थित है राजमुंदरी में। आगे देखिए कि काली मिट्टी का काला रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? कार्बनिक पदार्थ, ह्यूमस, टिटेनीफेरस, मैग्नेटाइट एवं ह्यूमस, गोबर की खाद। तो भैया काली मिट्टी का जो काला रंग होता है वो टिटेनीफेरस, मैग्नेटाइट एवं ह्यूमस के रंग काला होता है के कारण। आगे देखिए कि पुरानी जलोढ़ मिट्टी ओल्ड एलुवियल सॉइल किस नाम से जानी जाती है? तो खादर या बांगर या भावर या रे। तो बांगर यार, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। पुरानी जलोढ़ मिट्टी किस नाम से जानी जाती है? तो बांगर नाम से। गेहूँ का काला टिक रोग किसके कारण होता है? बताइए कि जो गेहूँ का काला टिक रोग है वो किसके कारण होता है? फफूंदी, जीवाणु, विषाणु, एक्टिनोमाइसिस। यार आपका राइट आंसर हो जाता है फफूंदी। गेहूँ का काला टिक रोग फफूंदी के कारण होता है। जी हाँ। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए कि मिर्च में चरचराहट का क्या कारण है? चिल्ली ग्राइड क्या होता है? कैप्सेसिन, कैप्सिन, ऑक्सलेट या कोई नहीं। देखिए मिर्च में चरचराहट का कारण कैप्सेसिन होता है। आगे चलते हैं कि नाबार्ड की स्थापना किस वर्ष की गई? आपके ऑप्शंस हैं 1980, 1981, 1982, 1983। तो नाबार्ड की स्थापना किस वर्ष की गई? तो 1982 आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत ने किसके उत्पादन में सर्वाधिक प्रगति की? आपके ऑप्शंस हैं चावल, गेहूँ, दलहन, जूट। तो आपका गेहूँ एकदम ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं कि भारत में हरित क्रांति के जन्मदाता, फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन कौन है? B L Chopra, M S Swaminathan, Verghese Kurien, Amrita Patel. देखिए हरित क्रांति के बारे में पिछले वीडियो में डिटेल से पढ़ाया गया है, आप जाके वहाँ पे इसको चेक कर सकते हैं। तो आपका यहाँ पे M S Swaminathan option number B एकदम करेक्ट हो गया है। आगे देखिए कि केसर का सबसे अधिक उत्पादन, सैफ्रॉन का सबसे अधिक उत्पादन कहाँ होता है, किस राज्य में होता है? तो आपके सामने ऑप्शंस दिए गए हैं उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश। तो आपका राइट आंसर हो जाता है कि केसर का सबसे अधिक उत्पादन आपका जम्मू कश्मीर में होता है। आगे देखते हैं कि दलहनी पौधों की जड़ों में कौन सा जीवाणु निवास करता है? दलहनी पौधों की जड़ों में कौन सा जीवाणु निवास करता है? एजोटोबैक्टर, एनारोबिक, राइजोबियम, क्लॉस्ट्रीडियम। आपके राइट आंसर क्या है कि राइजोबियम। दलहनी पौधों की जड़ों में राइजोबियम जीवाणु निवास करता है। आगे देखिए कि सिल्वीकल्चर के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है?
फलों का, फूलों का, साग सब्जियों का या वनों का। तो सिल्वीकल्चर के अंदर आप किसका अध्ययन किया जाता है? वनों का। याद रखिए कि सिल्वीकल्चर के अंतर्गत आपका वनों का अध्ययन किया जाता है। आगे देखिए कि भारत में सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है? लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लैटराइट मिट्टी या जलोढ़ मिट्टी। तो भारत में सबसे अधिक जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। आगे देखते हैं कि कपास अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? नागपुर में है, कानपुर में या मुंबई में या आपके अहमदाबाद में। तो कपास अनुसंधान केंद्र आपका मुंबई में स्थित है। आगे देखते हैं कि धान का प्रसिद्ध खैरा रोग का क्या कारण है? फफूंदी, जीवाणु, विषाणु, जस्ता का कमी। तो जो धान का प्रसिद्ध खैरा रोग है उसका क्या कारण है बताइए? धान के का जो प्रसिद्ध खैरा रोग है इसका कारण क्या है? फफूंदी है, जीवाणु है, विषाणु, जस्ता की कमी। तो धान का प्रसिद्ध खैरा रोग जस्ता की कमी का कारण है। आगे देखिए कि central sugar cane breeding institute कहाँ पर स्थित है? आपके ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पे नई दिल्ली, लखनऊ, कोयम्बटूर या वालसाद। तो जो central sugar cane breeding institute है वो आपका कोयम्बटूर में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? कोयम्बटूर में स्थित है। जी हाँ, कोयम्बटूर में स्थित है। आगे देखिए, अब देखिए प्रश्न नंबर 22, किसे मानव उत्पादक धान्य अन्न कहा जाता है? धान को, गेहूँ को या ट्रिटिकेल्स को या ज्वार को। तो किसे मानव उत्पादक धान्य अन्न कहा जाता है? तो ट्रिटे-, ट्रिटिकेल्स को धान्य अन्न मैन मेड कहा जाता है। आगे देखिए कौन खरीफ की फसल है? खरीफ क्रॉप कौन सा है? जौ है, मसूर है, सरसों है या बाजरा। तो आपका ख-, खरीफ का फसल कौन सा है? बाजरा आपका खरीफ का फसल है। आगे देखिए कि हरित क्रांति, ग्रीन रिवॉल्यूशन इन इंडिया के दौरान किस खाद्यान्न के उत्पादन में सर्वाधिक वृद्धि हुई? तो हरित क्रांति के दौरान किस खाद्यान्न की? तो भैया गेहूँ की, गेहूँ की क्या हुई? सर्वाधिक वृद्धि हुई। आगे देखिए कि नूतन जलोढ़ मिट्टी, न्यू एल्यूवियल सॉइल किस नाम से जानी जाती है? तो जो नूतन जलोढ़ मिट्टी है वो आपका खादर नाम से या बांगर या भावर या रे। तो भैया नूतन जलोढ़ मिट्टी आपका खादर नाम से जानी जाती है। किस मिट्टी का स्थानीय नाम रेगुड़ है? लाल मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लैटराइट मिट्टी। बताइए। काली मिट्टी यार, काली मिट्टी का जो स्थानीय नाम है वो क्या है? रेगुड़ है। आगे देखिए, कृषि उपज के समर्थन मूल्य का निर्धारण कौन करता है? वित्त मंत्रालय, agriculture price commission, agriculture production commission, खाद्य एवं कृषि मंत्रालय। जी हाँ, जो आपका कृषि उपज के समर्थन मूल्य का जो निर्धारण करता है वो आपका एग्रीकल्चर प्राइस कमीशन करता है।
आगे देखिए कि सबसे ज़्यादा प्रोटीन किस में पाई जाती है? मक्का में, सोयाबीन में, अरहर में, मूंगफली में। तो भैया सबसे ज़्यादा प्रोटीन आपका सोयाबीन में पाया जाता है। आगे चलिए देखिए लेवल आपका इतना याद रखिए, लेवल आपका यही रहने वाला है, इसके अलावा और किसी में परिवर्तन नहीं होने वाला। लेवल आपका यही रहेगा और इतना श्योर आप रहिए कि आप 15 से 16 क्वेश्चन आप इसमें से 100% लेकर ही लेकर आएंगे। आगे देखिए दलहन फसलों में कौन सा रंग द्रव्य पिगमेंट नाइट्रोजन स्थिरीकरण में सहायक होता है? क्लोरोफिल, हीमोग्लोबिन, क्रोमोप्लास्ट, लेगहीमोग्लोबिन। तो आपका राइट आंसर है यार लेगहीमोग्लोबिन। ठीक है, आगे देखिए बोरलॉग पुरस्कार किस महत्वपूर्ण योगदान के लिए वैज्ञानिकों को प्रदान किए जाते हैं? तो भैया बोरलॉग पुरस्कार भौतिकी में या चिकित्सा में, रसायन शास्त्र में, कृषि में। तो भैया बोरलॉग पुरस्कार आपका कृषि के क्षेत्र में वैज्ञानिकों को प्रदान किए जाते हैं। आगे देखिए कि कौन सा रोग गेहूं की फसल संबंधित है? कौन सा रोग गेहूं की फसल से संबंधित है बताइए? रस्ट, हरी बाली, टिक्का, खैरा। तो भैया कौन सा रोग गेहूं की फसल संबंधित है? तो गेहूं की फसल से कौन सा रोग संबंधित है? तो आपका रस्ट, रस्ट आपका गेहूं की फसल से संबंधित है। आगे देखिए कि मटर में मार्थ रोग का क्या कारण है? मटर में मार्थ रोग का क्या कारण है? जस्ता की कमी, मैग्नीज की कमी या मॉलीब्लेड, मॉलीब्डे क्या लिखा गया यार की कमी, कॉपर की कमी। तो मटर में मार्थ रोग का कारण है आपका मैग्नीज की कमी। ठीक है, मटर में मांस रोग का कारण मैग्नीज की कमी है। आगे देखिए कि इसमें से कौन रबी की फसल है? धान है, गेहूं है, ज्वार है या बाजरा है? तो इनमें से रबी की फसल कौन सी है? यहाँ पे गेहूं। तो जो गेहूं है यार रबी की फसल है। आगे देखिए 34 में कि चाय में कौन सा एल्केलॉइड पाया जाता है? निकोटीन, कैफीन, थीन, कैप्टोनिन। तो आपका चाय में कैफीन पाया जाता है। ठीक है, आगे देखिए कि केंद्रीय आलू शोध संस्थान कहाँ पर स्थित है? केंद्रीय आलू शोध संस्थान कहाँ पे स्थित है? तो नैनीताल, देहरादून, शिमला या कटक। तो केंद्रीय आलू शोध संस्थान आपका शिमला में स्थित है। आगे देखिए कॉफ़ी में कौन सा एल्केलॉइड पाया जाता है? निकोटीन, थीन, कैफीन, एसीटीन। तो जो कॉफ़ी में कौन सा एल्केलॉइड पाया जाता है? तो कैफीन पाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे देखिए किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं पड़ती है? काली मिट्टी, लाल मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लैटराइट मिट्टी। तो काली मिट्टी यार, जो आपकी काली मिट्टी होती है उसमें सिंचाई की आवश्यकता नहीं पड़ती है। आगे देखिए कि अंगूर में कौन सा अम्ल ग्रेप्स एसिड पाया जाता है? साइट्रिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, टार्टेरिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल। तो आपका राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी टारटेरिक अम्ल। अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो अंगूर में आपका टारटेरिक अम्ल पाया जाता है। आगे देखिए बोनी, बोनी स्पीसीज किस फसल की प्रजाति है? अंगूर, टमाटर, सेब या बैंगन। तो जो बोनी है वो आपका टमाटर फसल की प्रजाति है। आगे देखिए कि बीजों के अंकुरण में कौन सा कारक महत्वपूर्ण नहीं है? हवा, नमी, उपर्युक्त तापमान, सूर्य की रोशनी। तो यहाँ पे आपका सूर्य की रोशनी एकदम करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं। यहाँ पे आप घर में देखिए, यहाँ पे सूर्य की रोशनी नहीं पहुँच पाती है, अंधेरे में भी कोई पौधा उग सकता है। इसलिए हमारा राइट आंसर क्या हो जाता है कि बीजों के अंकुरण में सूर्य की रोशनी महत्वपूर्ण नहीं है। आगे देखिए कि फसलों में कौन सी फसल नकदी फसल के रूप में जानी जाती है? चावल, गेहूँ, बाजरा या कपास। तो नकदी फसल है यार, तो कपास को नकदी फसल के रूप में जाना जाता है। आगे देखते हैं किसमें विटामिन सी सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है? आंवला, अमरूद, नींबू, अंगूर। यहाँ पे देखिए आंवला में भी विटामिन सी होता है, नींबू में भी होता है। यहाँ इसका मतलब यहाँ पे ए और सी एकदम करेक्ट हो जाएगा, आंवला भी और नींबू भी। आगे देखिए कि ओलेरी कल्चर के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? फलों का, फूलों का, साग सब्जियों का, वनों का। तो भैया ओलेरी कल्चर के अंतर्गत हमारा किसका अध्ययन किया जाता है? तो साग सब्जियों का अध्ययन किया जाता है। आगे देखिए कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? तो ये तो सबको पता है, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, लैटराइट मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी। देखिए आपके स्टैंडर्ड यही रहने वाला है, मैं बता रहा हूँ ना कि आपका स्टैंडर्ड यही आएगा। तो कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी है? तो काली मिट्टी। आगे देखिए राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र ये कहाँ स्थित है भैया? राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? भोपाल में, जबलपुर में, इंदौर में या लखनऊ में? तो राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र आपका इंदौर में स्थित है। आगे देखिए कि निम्न में औषधीय पौधा मेडिसिनल प्लांट कौन सा है? कपास, नीम, जौ या सॉल। औषधीय पौधा आपका इनमें से कौन सा है? नीम यार, नीम। नीम ही तो औषधि के रूप में यूज किया जाता है। आगे देखिए कि फसलों पर आक्रमण करने की कीट की प्रायः कौन सी अवस्था अधिक हानि पहुंचाती है? अंडा, प्यूपा, केटरपिलर, इमेगो। तो फसलों पर आक्रमण करने की जो ये अवस्था है उसे क्या कहते हैं? केटरपिलर। जो केटरपिलर अवस्था होती है ये सबसे अधिक हानि पहुंचाती है फसलों पर। आगे देखते हैं कि सेंट्रल राइस research इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? Central rice research institute Kolkata में है या कटक में या चेन्नई में या नई दिल्ली में? तो सेंट्रल राइस research इंस्टीट्यूट आपका कटक में है। आगे देखिए कि भारत में धान की सबसे अधिक खेती किस राज्य में होती है? तो भारत में धान की सबसे अधिक खेती उत्तर प्रदेश या पश्चिम बंगाल या पंजाब या तमिलनाडु। जी हाँ, पश्चिम बंगाल। भारत में धान की सबसे अधिक खेती पश्चिम बंगाल में ही होती है।
आगे चलते हैं कि तंबाकू में कौन सा रसायन पाया जाता है? निकोटीन, थीन, कैफीन या प्यूरिन। तो तंबाकू में निकोटीन रसायन पाया जाता है। आगे देखिए कि सोयाबीन की उत्पत्ति, ओरिजिन ऑफ सोयाबीन कहाँ हुई है? भारत, चीन, मैक्सिको, संयुक्त राज्य अमेरिका। तो भैया चीन ने सोयाबीन में की उत्पत्ति हुई थी, वहीं पे ओरिजिन माना जाता है। ठीक, आगे देखिए कि दलहनी फसलों को नाइट्रोजन उर्वरक कम क्यों दिया जाता है? क्योंकि ये नाइट्रोजन का कम प्रयोग करते हैं, क्योंकि इनकी आवश्यकता के लिए पर्याप्त नाइट्रोजन मृदा में होता है, क्योंकि इनकी जड़ें स्वयं नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कर लेती हैं, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा कि दलहनी फसलों को नाइट्रोजन उर्वरक इसलिए कम दिया जाता है क्योंकि उनकी जड़ें स्वयं नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कर लेती हैं। आगे देखिए कि पौधे की वृद्धि मापने के लिए, जो पौधे होते हैं उनकी वृद्धि को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? पोटोमीटर, पोरोमीटर, क्लिनोस्टेट, ऑक्सीनोमीटर। तो पौधे की वृद्धि मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो ऑक्सीनोमीटर। पौधे की वृद्धि को मापने के लिए ऑक्सीनोमीटर यंत्र का प्रयोग किया जाता है। आगे देखिए, आम की आम्रपाली प्रजाति निम्न में से किसका संस्करण है? नीलम प्लस लंगड़ा, दशहरी नीलम, नीलम अल्फांसो, नीलम प्लस बम्बई हरा। तो यार दशहरी नीलम, आम की आम्रपाली प्रजाति जो है किसका संकरण है? दशहरी नीलम की। आगे देखिए कि भारतीय लाख शोध संस्थान कहाँ स्थित है? लखनऊ, कानपुर, रांची या देहरादून। तो जो भारतीय लाख शोध संस्थान है ये आपका रांची में स्थित है। भारतीय लाख शोध संस्थान रांची में स्थित है। आगे देखिए कि आलू का अगैती एवं पिछेती झुलसा रोग किसके कारण होता है? जीवाणु के या विषाणु के या फफूंदी के या प्रोटोजोआ के। जी हाँ, आलू का अगैती एवं पिछैती झुलसा रोग फफूंदी के कारण होता है। आगे देखिए, कुफरी चमत्कार किस फसल की प्रमुख प्रजाति है? कुफरी चमत्कार बताइए, आलू की, कपास की, सोयाबीन की, शकरकंद की। तो आपका राइट आंसर हो जाता है कि कुफरी चमत्कार आपका आलू की प्रजाति है। आगे देखते हैं कि भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान आई ए आर आई किस वर्ष स्थापित किया गया? तो जो भारतीय कृषि अनुसंधान है वो 1909, 1909, 1919, 1929 या उन्नीस सौ उनतालीस। जी हाँ, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान उन्नीस सौ उनतीस, नाइनटीन ट्वेंटी नाइन वर्ष में स्थापित की गई। आगे देखिए कि कौन खरीफ की फसल नहीं है? धान, मक्का, ज्वार या चना। इनमें से कौन खरीफ की फसल नहीं है? तो भैया इनमें से खरीफ फसल चना, चना आपका खरीफ की फसल नहीं है। आगे देखिए कि राष्ट्रीय वानस्पतिक शोध संस्थान कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय वानस्पतिक शोध संस्थान कहाँ स्थित है? कोलकाता या लखनऊ या कानपुर या मैसूर।
तो राष्ट्रीय वानस्पतिक शोध संस्थान है वो आपका लखनऊ में स्थित है। आगे देखते हैं कि कौन जल पौधे आसानी से प्राप्त करते हैं। कौन से जल पौधे आसानी से प्राप्त कर लेते हैं? आर्द्रताग्राही जल, केशिका जल, गुरुत्वीय जल या ये सभी। तो यहाँ पे देखिए कि केशिका जल जो है इसे पौधे बड़ी आसानी से प्राप्त कर लेते हैं। आगे देखिए कि सरसों के तेल में सत्यानाशी आर्जीमोन के बीच के तेल की मिलावट से कौन सा रोग उत्पन्न होता है? क्षय रोग या डायरिया या एपिडेमिक ड्रॉप्सी या मलेरिया। तो आपका भैया एकदम राइट आंसर होता है कि एपिडेमिक ड्रॉप्सी। ठीक, आगे देखिए <clears throat> ये पेट की पे, पेट की झिल्ली होती है तो पानी भर जाता है, इस रोग का नाम, इस रोग का मतलब होता है। वन शोध संस्थान फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? देहरादून, पंतनगर, लखनऊ, नैनीताल। तो वन शोध संस्थान आपका कहाँ स्थित है? देहरादून स्थित है। आगे देखते हैं कि पोमैटो टॉम टैटो किसका संस्करण है? आलू प्लस टमाटर, टमाटर प्लस शकरकंद, आलू प्लस शकरकंद, आलू प्लस शकरकंद, दो दो बार दे दिया। तो आपका राइट आंसर होता है कि आलू प्लस टमाटर, ये मिल क्या बनता है? पोमैटो टॉम टैटो बनता है। देखिए क्वेश्चन नंबर 65 कि भारत में सबसे अधिक सिंचाई किस विधि से होती है? नहर से, कुआँ व नलकूप से, या तालाब से, या ड्रिप से। तो भारत में सबसे अधिक सिंचाई कुआँ व नलकूप से होती है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 66 कि पौधे की सामान्य वृद्धि में किस तत्व की आवश्यकता नहीं पड़ती? पौधे की सामान्य वृद्धि में किस तत्व की आवश्यकता नहीं पड़ती? तो पी बी, एफ ई या एम जी या पी बी या सी ए। तो पी बी में जो होता है ये सही हो जाएगा आपका। आगे देखिए कि गेहूँ बोने का उपयुक्त मौसम कौन सा होता है? जो गेहूँ बोने का मौसम होता है, देखिए एकदम सब जो हमारे दैनिक जीवन में यूज होते हैं बस उन्हीं प्रश्नों को सामने रखा गया है। देखिए आपके ऑप्शन क्या है? अक्टूबर से नवंबर, नवंबर से दिसंबर, जनवरी से फरवरी या मार्च से अप्रैल। तो आपका राइट आंसर हो जाता है अक्टूबर से नवंबर, गेहूँ बोने का उपयुक्त मौसम है। आगे देखते हैं कि केंद्रीय शुष्क प्रदेश शोध संस्थान C A Z R I कहाँ स्थित है? जयपुर में, जोधपुर में, गंगानगर या जैसलमेर। तो यार जोधपुर में केंद्रीय शुष्क प्रदेश शोध संस्थान आपका जोधपुर में स्थित है और इसे 1959 में काजरी के रूप में पूर्ण संस्थान का दर्जा मिला। आगे देखिए कि भारत का सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज्य कौन सा है? कर्नाटक है या केरल है, तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है।
तो आपका राइट आंसर हो जाता है केरल। भारत का सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज्य केरल है। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप और सारे वीडियो देखिए जो कि सब एंट्रेंस से ही रिलेटेड दिए गए हैं। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यार तो कर लीजिए, और शेयर तो अब फटाक से कर दीजिए, क्योंकि अब हम लोग 69 पे पहुंच गए हैं और क्वेश्चन लगातार एकदम इंपॉर्टेंट पे इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट पे इंपॉर्टेंट मैं आपको देते जा रहा हूँ, जो कि एकदम फिक्स है। एग्रीकल्चर का ये प्रश्न 100% आने ही वाले हैं। आगे देखिए कि भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है। जो भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान है वो कहाँ स्थित है? लखनऊ में या कानपुर में या भोपाल में या नई दिल्ली। तो भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान आपका कहाँ स्थित है? तो कानपुर में स्थित है। आगे देखिए कि लेग हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व पाया जाता है? लेग हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व पाया जाता है? आयरन या मैग्नीशियम या कोबाल्ट या मोलिब्डेनम। तो लेग हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो आयरन पाया जाता है यार। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 72, टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? जो आपका टिक्का रोग है वो आपका मूंगफली से संबंधित है। आगे देखिए कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ स्थित है? नई दिल्ली, करनौल, कोयम्बटूर, लखनऊ। तो जो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान है या परिषद है वो आपका कहाँ स्थित है? तो नई दिल्ली में स्थित है। आगे देखिए कि आलू का कृष्णकांत रोग किसकी कमी के कारण होता है? तो आलू का कृष्णकांत रोग जस्ता के कारण या कॉपर या ऑक्सीजन या जल। तो आलू का जो कृष्णकांत रोग है वो ऑक्सीजन की कमी के कारण होता है। आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं कि अल्फांसो प्रजाति किस फसल से संबंधित है? गुलाब से, लीची से, आम से या अमरूद से। तो अल्फांसो प्रजाति जो है आपका आम से संबंधित है, आम के फसल से संबंधित है। पौधे नाइट्रोजन किस रूप में ग्रहण करते हैं? नाइट्रेट के रूप में, नाइट्राइट या अमोनिया या एमाइड। तो जो पौधे होते हैं नाइट्रेट के रूप में नाइट्रोजन ग्रहण करते हैं। आगे देखते हैं रेड रॉट रोग किस फसल से संबंधित है? केला, गन्ना, कपास या मूंगफली। तो यार रेड रॉट आपका गन्ना फसल से संबंधित है। आगे देखिए कि पकने पर टमाटर का रंग किसकी उपस्थिति के कारण लाल हो जाता है? बीटानिन, लाइकोपिन, कैरोटीन, जैंथोफिल। तो यार पकने पर टमाटर का रंग लाइकोपिन के कारण लाल हो जाता है। आगे देखिए ट्रिटिकेल किसका संस्करण है? इसका जवाब लोग कमेंट में खुद बताएंगे कि ट्रिटिकेल किसका संस्करण है। अच्छा मैं थोड़ा सा बता रहा हूँ बट आप देखिएगा मत। ट्रिटिकेल किसका संस्करण है? गेहूं प्लस राई का है, देखिएगा मत, बताइएगा, ठीक है। बंची टॉप रोग किस फसल से संबंधित है? केला से, गन्ना से, कपास से या चावल से। बताइए बंची टॉप जो है आपका केला से संबंधित है। आगे देखिए कि सोयाबीन में प्रोटीन की प्रतिशतता कितनी होती है?
तीस प्रतिशत, बयालीस प्रतिशत, पचास प्रतिशत या साठ प्रतिशत। तो सोयाबीन में प्रोटीन की प्रतिशतता मात्रा आपका कितना होती है बताइए? बयालीस प्रतिशत यार। आगे देखिए किस मिट्टी में अधिक समय तक आर्द्रता बनाए रखने की क्षमता होती है? लाल मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी या लेटराइट मिट्टी? तो काली मिट्टी में आर्द्रता बनाए रखने की क्षमता सबसे अधिक होती है। आगे देखिए कि बहुचर्चित रोग ब्लास्ट झोंका किससे संबंधित है? गेहूं से, धान से, मक्का से या ज्वार? तो धान से। बहुचर्चित रोग जो ब्लास्ट झोंका है वो आपका धान से संबंधित है। आगे देखिए कि भारत में कहवा उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु या असम? तो कर्नाटक। कर्नाटक जो है भारत में कहवा उत्पादन में अग्रणी राज्य है। तो दोस्तों अपना 84 क्वेश्चन जो मैंने जितना भी हर जगह से जहाँ स्रोत मिले मिले मुझे कि जो रिपीट क्वेश्चन थे हमारे Entrance exam के एग्रीकल्चर के, सबको मैंने रखा। इसमें से ऐसे क्वेश्चन यार, ऐसे ऐसे क्वेश्चन हैं कि जो चार से पाँच बार पूछ दिए गए हैं। तो इतने में आपका क्वेश्चन मैं कह रहा हूँ कि पंद्रह सोलह क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट है। केवल आधे घंटे की वीडियो होगी मुश्किल से मुझे लगता है, तो इसमें कवर हो जाएगा यार। और इस थोड़ा आप इस वीडियो को दो से तीन बार देखेगा तो आपका एकदम कंप्लीट याद हो जाएगा। तो यार दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो यार लाइक करना और अपने दोस्तों को भी बता दो, जिससे कि वो भी आपके कंपटीशन में आ जाए। तो अकेले कंपटीशन का क्या मतलब है, इसलिए अपने दोस्तों को भी बता दो कि वो भी इस चैनल को देखें और वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। लाइक करें, सब्सक्राइब तो करेंगी, लेकिन शेयर करना भाई बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।